स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बेटा बात करने वाले हैं आपकी worksheet no 31 के बारे में, ठीक है, मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की और class 8 की। आज की डेट क्या है, 15/11/2021 है। टी और स्टूडेंट्स अपना नेम यहाँ पर लिखेंगे और क्लास टीचर्स का नेम यहाँ पर लिखा जाएगा। प्यारे बच्चों, इस worksheet को चालू करने से पहले बता दूं आपको कि लास्ट वीक के विनर का अनाउंसमेंट हम लोगों ने जो है आज शाम को कर दिया है, ठीक है, संडे की। अगर आप भी कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो वीडियो को कर लो बेटा लाइक, चैनल को कर लो subscribe, फुल वीडियो को वॉच करते हुए कमेंट जरूर करना और साथ ही साथ क्या है इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना। याद रखिएगा एक कॉम्पिटिशन ये चल रहा है जिसे वीकली कॉन्टेस्ट के नाम से जानते हैं और इसमें बहुत प्यारे प्यारे प्राइसेस मिलते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो है बेटा एक कॉन्टेस्ट और चल रहा है, राइटिंग कॉम्पिटिशन, अगर इसमें पार्टिसिपेट करना है कमेंट में बताइएगा हमें, ठीक है, और ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। आइए देखते हैं बच्चों इसमें क्या दिया गया। इसमें बोला गया है cube root of a number, ठीक है, कोई क्यूब नंबर है जिसका क्यूब रूट निकालना है तो कैसे निकालेंगे। तो देखो dear student, today we are going to discuss about the cube root and its uses in daily life, ठीक है। आज हम लोग क्या करेंगे, क्यूब रूट के बारे में बात करेंगे और उसके जो यूजेस हैं डेली लाइफ में उसके बारे में। तो क्यूब रूट, इसकी मीनिंग क्या होती है, रूट ऑफ अ क्यूब, यानी किसी भी क्यूब का रूट जो होगा वो कहलाएगा क्यूब रूट, ठीक है। और इसका मतलब क्या है, the number form by cube obtain is called cube root. कहने का देखो क्या मतलब है, किसी भी नंबर का जो रूट होगा, क्यूब का जो रूट होगा उसे क्यूब रूट कहते हैं, जिसे ऐसे दिखाते हैं, ठीक है, मैथमेटिकल फॉर्म में, ठीक है, जिसे कैसे दिखाएंगे, रूट थ्री रूट पावर में, ठीक है। और देखो ये जो मतलब है ऑब्टेन्ड हुआ कोई भी नंबर, यानी कि 4 से ऑब्टेन्ड हुआ है 64, तो 64 किससे बना है, 4 का क्यूब रूट है, तो यही 4 क्या हो जाएगा हमारा क्यूब रूट हो जाएगा किसका, 64 का। तो basically finding of cube is reverse process of a finding of the cube number, ठीक है, यानी क्यूब नंबर का जो रिवर्स प्रोसेस होता है, यानी क्यूब ऑफ 4 पूछा जाए तो 64 आएगा, एंड 4 जो होगा वो क्या हो जाएगा बेटा, इसका रूट हो जाएगा, क्यूब रूट हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी मीनिंग क्या हो जाएगी, 64 इट बिकम, ठीक है। मीन्स क्या हो गया कि इसका मीनिंग क्या हो गया कि क्यूब रूट ऑफ 64 इज 4, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे क्या कहने का मतलब है कि 27 हमारा क्या है, क्यूब है किसका, 3 का, और थ्री ट्वेंटी सेवन का क्यूब रूट क्या हो जाएगा बेटा, 3 हो जाएगा, ठीक है। ये कहने का यहाँ पर मतलब हो जाएगा। अब किसी भी क्यूब रूट को कैसे निकालते हैं, तो find the cube root of 279। अगर हमें क्या है 279 का, सॉरी 729 का क्यूब रूट निकालना हो, कैसे निकालेंगे, पहले इसका प्राइम फैक्टराइजेशन और निकाल लो, ठीक है। प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 729, 729 का क्या कर लेना है बेटा, आपको प्राइम फैक्टर निकाल लेना है। तो देखो 729 का आप प्राइम फैक्टर निकालोगे, 3 into three into three into three into three करोगे आप, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाएगा, 729 का क्या हो जाएगा, रूट में क्या हो जाएगा, सेवन ट्वेंटी नाइन हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद क्या देखो यहाँ पर नीचे देखो लिखा गया है three into three into three root में, ठीक है, और उसके बाद क्या हो गया नाइन इसका आंसर आ गया, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर हमें क्या माइनस का वन ट्वेंटी फाइव का निकालना है तो प्राइम फैक्टर निकालो ट्वेंटी फाइव का, ट्वेंटी फाइव का प्राइम फैक्टर निकालोगे तो आपका उसी तरीके से निकल आएगा माइनस का फाइव, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं बेटा क्या दिया गया है। अब देखो use of cube root in daily life, जो डेली लाइफ है हमारी उसमें कैसे यूज करते हैं क्यूब रूट का। तो देखो Ram has a cubical gift, Ram के पास एक क्यूबिकल गिफ्ट था जिसका वॉल्यूम कितना था बेटा, जिसका वॉल्यूम था पाँच सौ बारह सेंटीमीटर का स्क्वायर। तो we want to find the length of the side of gift, अब गिफ्ट की साइड का लेंथ पता करना था, तो explanation he has a cube root. अब इसका हम क्या कर लेंगे, क्यूब रूट फाइंड कर लेंगे। तो प्राइम फैक्टर ऑफ फाइव हंड्रेड ट्वेल्व का कितना हो जाएगा, two into two into two, इस तरीके से करेंगे बेटा, और हमारा आंसर कितना आ जाएगा एट। तो इसका साइड कितनी हो जाएगी क्यूबिकल गिफ्ट का, एट हो जाएगी। इसके बाद देखो हमसे बोला गया है फाइंड का cube root of the following number, जो नीचे आपको नंबर्स दिए गए हैं इनका क्यूब रूट निकालना है। जैसे आपका हो गया थ्री फोर्टी थ्री, इसके बाद थर्टी थ्री सेवेंटी फाइव हो गया, ये हो गया आपका तेरह सौ तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस हो गया, ठीक है। इसके बाद सत्रह सौ अट्ठाईस हो गया, फिर इक्कीस सौ सत्तानबे हो गया, फिर तेरह सौ इकतीस हो गया। तो इनका क्या करना है बेटा, आपको क्यूब रूट निकालना है। तो चलिए बच्चों करते हैं पहले वाले का क्यूब रूट। देखो पहले वाले का क्यूब रूट कैसे निकलेगा, सबसे पहले आप मेरी बात को ध्यान से सुनना, ठीक है। पहला आपको दिया क्या गया नंबर, देखो लिखो आपको इसका प्राइम फैक्टर ऑफ फोर, ठीक है, पहले वाले का निकाल रहा हूँ थ्री फोर्टी थ्री का, ठीक है। तो लिखो प्राइम फैक्टर ऑफ, ठीक है, ये जो पाँच सौ बारह मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है उसको हटा दो, यहाँ कर दो बेटा आप क्या, देखो यहाँ आपको कर देना है, इसको पहले हटाया, ठीक है, इतना ये सब हटाओ, ठीक है, ये सब आपको नहीं लिखना है, मैं बता दूँ, ठीक है बेटा। तो आप लिखो सबसे पहले, ठीक है, प्राइम फैक्टर ऑफ, ठीक है, prime factor of four three forty three is equal to, तो ये किसका प्राइम फैक्टर है बेटा, seven into seven into seven, ठीक है, इंटू सेवन। अब cube root of three forty three क्या हो जाएगा बेटा, तो रूट में यहाँ लिखो थ्री, ठीक है, इसके बाद लिखो seven into seven into seven into seven बेटा, और इज इक्वल टू आपका कितना आ गया बेटा यहाँ पर सेवन। इस पूरे को इसी तरीके से ये वाला जो है पूरा जितना सॉल्यूशन है, ठीक है, ये सब आपको ऐसे का ऐसे ही लिख लेना है, पहले वाले का आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद बेटा दूसरे वाले का देखो क्या होगा, दूसरे वाला देखो आपको दिया गया है, ठीक है, तैंतीस सौ पचहत्तर, तो यहाँ लिखो तैंतीस पचहत्तर का अगर हम क्या निकालें, प्राइम फैक्टर निकालें तो क्या हो जाएगा तैंतीस पचहत्तर का प्राइम फैक्टर बेटा three into three into three into में फाइव इंटू में फाइव और बेटा इंटू में फाइव हो जाएगा। फिर थ्री सेवेंटी फाइव, ठीक है, थर्टी थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव का क्या हो जाएगा रूट में, यहाँ लिखना बेटा cube root three into three into three into five into में फाइव इंटू में फाइव is equal to हमारा कितना आ जाएगा जाके बेटा, is equal to आ जाएगा फिफ्टीन, ठीक है। इसका आंसर क्या हो गया बेटा, फिफ्टीन हो गया, ठीक है। अगला ये वाले का चलिए देखते हैं क्या होगा, ठीक है, जिसमें दिया गया आपको क्या, तो बेटा इसमें लिख लीजिए, ठीक है, प्राइम फैक्टर अगर आपको निकालना होगा किसका, प्राइम फैक्टर आप यहाँ पर अब निकालोगे तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस का, कितना हो जाएगा बेटा तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस का अगर प्राइम फैक्टर आप निकालते हो, ठीक है। इसके बाद क्या निकालोगे, इसके बाद आपको निकालना होगा प्राइम फैक्टर निकालना, ठीक है, आपको मैं बता देता हूँ, ठीक है, प्राइम फैक्टर निकालो तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस का। तो बच्चों इस वाले का आप नोट कर लीजिए, तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस का क्या हो जाएगा बेटा इस वाले का, पहले के तीसरे का, तो आप इनका प्राइम फैक्टर निकालोगे, ये हो जाएंगे prime factor. Since two and three जो है वो एक्वायर कर रहा है ट्रिपलेट्स, यानी कि तीन तीन का इनका जोड़ा बना लेंगे। परफेक्ट स्क्वायर ये है, ठीक है, अगर इसका हम क्यूब रूट निकालते हैं तो two into two into two into three हो जाएगा, यानी फोर इंटू सिक्स हो जाएगा और आ जाएगा ट्वेंटी फोर इसका आंसर बेटा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बच्चों अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न देखो इसमें दिया गया है सत्रह सौ अट्ठाईस, ठीक है, इसका क्या है, चलिए करते हैं प्राइम क्यूब रूट। तो बच्चों इसका क्या हो जाएगा, इसका देखो हो जाएगा आपका, ठीक है, सत्रह सौ अट्ठाईस का क्यूब रूट क्या होगा, टू इंटू टू अगर प्राइम फैक्टर वगैरह निकालें, उसके बाद two into two into two three हो जाएगा और हमारा आंसर कितना आ जाएगा ट्वेल्व। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या होगा। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न दिया गया है इक्कीस सत्तानबे, ठीक है, पांचवा क्या दिया गया है इक्कीस सत्तानबे। चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो बेटा इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा रूट में, ठीक है, इक्कीस सत्तानबे जो कि क्या हो जाएगा तेरह, रूट में तेरह गुणे तेरह गुणे तेरह, ठीक है, यहाँ क्यूब रूट कितना हो जाएगा इसका तेरह हो जाएगा, ठीक है, ऐसे आप लिख लीजिएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या होगा। इसके बाद बेटा अगला प्रश्न क्या है आपका, ठीक है, तेरह इकतीस। तो चलिए देखते हैं इसका हल क्या होगा। तो बेटा इसमें नोट डाउन आप, तो बच्चों इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, इसका सॉल्यूशन लिख लो, ठीक है, क्यूब रूट ऑफ तेरह इकतीस का क्या हो जाएगा, क्यूब रूट में लिखोगे आप बेटा ग्यारह गुणे ग्यारह गुणे ग्यारह, आंसर आ जाएगा ग्यारह, ये इसका हो जाएगा सॉल्यूशन। चलिए देखते हैं आगे प्रश्न क्या दिया है। तो बेटा अगला प्रश्न क्या दिया गया, हमसे बोला गया write the number whose cube root are following, ठीक है, आपको नीचे नंबर दिया गया है, उन नंबर्स को बताना है जिनका क्यूब रूट ये होगा। तो जैसे फोर का आपको बताना है, ठीक है बेटा, किसका बताना है, फोर का। तो देखो फोर का क्या हो जाएगा, फोर का आप बेटा four into four into four करोगे, ठीक है, तो आपका आंसर क्या आएगा बेटा, तो चार चौको सोलह और सोलह चौको हो जाता है बेटा आपका चौंसठ, ठीक है, कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सिक्सटी फोर, ऐसा ही आप लिख दोगे। टेन का इसी तरीके से लिखोगे बेटा, ten into ten into ten, ठीक है, आपका कितना हो जाएगा बेटा जाके थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद थर्टीन का आप जब निकालोगे तो कितना हो जाएगा बेटा थर्टीन इंटू थर्टीन, ठीक है, इंटू थर्टीन आपका, तो thirteen into thirteen into thirteen कितना हो जाएगा, तो बेटा इसका क्या हो जाएगा thirteen into thirteen into thirteen का इसका हो जाएगा इक्कीस सौ सत्तानवे, ठीक है। इसके बाद आप बेटा देखोगे यहाँ पर आपका सिक्स का दिया गया, तो सिक्स का क्या हो जाएगा बेटा six into six into six हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा बेटा, तो बेटा इसका हो जाएगा दो सौ सोलह। इसी तरीके से आप क्या करोगे बेटा नाइनटीन का लिखोगे, nineteen into nineteen into nineteen आप करोगे कितना आएगा बेटा, तो आ जाएगा बेटा सिक्सटी एट फिफ्टी नाइन आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद बेटा इसका करोगे आप एट का, तो eight into eight into eight जब करोगे तो आपका कितना आएगा, तो बेटा इक्वल टू में आ जाएगा पाँच सौ बारह, ठीक है। आगे आपकी ये worksheet क्या होती है, यही होती है समाप्त। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल subscribe करना और ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने की कोशिश करना। धन्यवाद प्यारे बच्चों।